हेलो फ्रेंड्स, मैं ममता, दिल से स्वागत है आपके अपने चैनल में एक नई सुबह और एक नई रेसिपी के साथ, क्योंकि जीवन शून्य से शुरू होकर सौ तक जाएगी और ज़रूर जाएगी, लेकिन आपको हार नहीं मानना। ये ब्लॉग संडे का है, सुबह के आठ बज रहे हैं और बाहर पूरा कोहरा है, सब लोग घर में उठ गए हैं और नहा धोकर पूजा पाठ हो गया है और मैं यहाँ आ गई हूँ अपने कछुआ और मछलियों को खाना डालने। ये रात भर के भूखे होते हैं, जैसे ही खाने का डिब्बा खुलता है सब कूदने लगते हैं। देखिए सब कैसे कूद रहे हैं। ये सब पहचानते हैं कि अब मुझे खाना मिलेगा। जैसे ही एक्वेरियम का डोर खुलता है, इस समय एक्वेरियम में वाटर हीटर भी लगाना पड़ा है क्योंकि ठंड बहुत है, कहीं मछलियों को ठंडा ना लग जाए। मछलियों को खाना देना और कछुओं को खाना देखना देना बहुत अच्छा लगता है। ये सब मेरी फैमिली के अब मेंबर हो चुके हैं। इनके बिन खाना दिए हम लोग कभी नाश्ता या खाना नहीं खाते हैं। तो मछलियों को खाना देने के बाद मैंने थोड़ा ड्राइंग रूम सही किया। मेरा ड्राइंग रूम उतना फैलता नहीं है क्योंकि मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं, कोई बिगाड़ता नहीं है और इस समय जाड़ा है तो मेहमान भी कम आ रहे हैं, इसीलिए ड्राइंग रूम को हम मैंने कपड़ा फैलाने की जगह बना दी है क्योंकि छत पे कपड़ा फैलाओ तो वो सूखने के बजाय भीग ही जाते हैं। तो वॉशिंग मशीन में ड्रायर होने के बाद कपड़ों को ज़्यादा तो धूप की ज़रूरत नहीं रहती है, फिर भी अगर धूप रहती है तो हम छत पे ही फैलाते हैं। उसको ड्राइंग रूम में फैलाने के बाद मैं बाहर निकल गई। बाहर निकल के चाय नाश्ते पानी की तैयारी की जाए क्योंकि आठ से ऊपर हो रहा है। इधर जो कल के पूजा के फूल है उसे मैंने पानी में डाल दिया है, वो दिन भर ताज़े बने रहते हैं। इधर मेरी बड़ी बेटी ने चाय भी बना दिया है। चाय के साथ उन सबों को आज सैंडविच खाना था तो सैंडविच की तैयारी भी हो चुकी है। सैंडविच में हम डालेंगे महीन काट के शिमला मिर्च, महीन प्याज और टमाटर, गाजर। गाजर को घिस लेंगे और पत्ता गोभी भी महीन काट के डाल लेंगे। आप इसमें हर तरह की वेजीज मिला सकते हैं, ब्रोकली डाल सकते हैं, स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हैं। उन सबों को ज़्यादा उतना पसंद नहीं है, इसलिए जो सब्जियां ज़्यादा पसंद है वही वो सब डाली हैं, काट के रखी हैं, मगर बनाने का काम मेरा है। फिर उसमें हम छत पे से अपने गार्डन से ताज़ी धनिया पत्ती लाए हैं वो डालेंगे। फिर काले मिर्च और नमक और मेयोनीज़ और सो टमाटो सॉस, इन सबों के बाद हम उसमें थोड़ा सा ऑर्गेनो पाउडर डालेंगे। ऑर्गेनो के बाद उसको अच्छे से मिक्स करके ब्रेड स्लाइस पे फैला देंगे। थोड़ा ज़्यादा ही फैलाएंगे, वैसे ये नुकसान नहीं करता है क्योंकि इसमें सारी ताज़ी और हरी सब्जियां हैं। जाड़े में सब्जियां अच्छी मिलती हैं इसलिए सैंडविच भी बहुत अच्छा लगता है। फिर उस पर एक चीज़ स्लाइस डालेंगे। बच्चों को चीज़ बहुत पसंद आता है, सैंडविच में तो बहुत अच्छा लगता है। मैं अपना सैंडविच तवे पे ही बना रही हूँ, इस पर भी अच्छा बनता है। मेरा सैंडविच मेकर ख़राब हो गया इसलिए मैं तवे पे ही सेक रही हूँ। इधर हमारी चाय भी बन के तैयार हो गई है।
तो चाय और हमारा सैंडविच तैयार है। सुबह का तो हमारा नाश्ता सेट है। तो फिर उसके बाद बनेगा दोपहर में कद्दू की सब्ज़ी और चावल। कद्दू की सरसों वाली सब्ज़ी और चावल आज दोपहर में बनेगा, क्योंकि ठंडक में दाल ज़्यादा खाने का मन नहीं करता है। तो कद्दू की सब्ज़ी में हम डालेंगे सरसों, लहसुन, मिर्चा और थोड़ा सा जीरा और मरीच। काले मिर्च थोड़ा ही लेंगे। फिर उसमें हल्दी डाल के पेस्ट बना लेंगे। फिर कढ़ाई में सरसों का तेल डालेंगे, उसमें मेथी और हींग का तड़का लगा के सारे मसाले को डाल के मिक्सी में जो हम महीन पीस के रखे थे और अच्छे से भून लेंगे। सरसों के मसाले को हमको अच्छे से भूनना रहता है, क्योंकि सरसों अगर अच्छे से ना भूना जाए तो फिर वो कड़वा लगने लगती है, सब्ज़ी में टेस्ट नहीं आता है। फिर अच्छे से भूनेंगे। फिर उस मसाले में हम देखेंगे जो सब्ज़ी कद्दू काट के रखे थे वो डाल देंगे। कद्दू को हम थोड़ा बड़ा बड़ा ही काटेंगे, क्योंकि अगर हम महीन काटेंगे तो ये सब्ज़ी हलवा की तरह हो जाएगी। ग्रेवी वाली सब्ज़ी है तो थोड़ा कद्दू बड़ा ही काट के डालेंगे। हमारे यहाँ कद्दू की कच्चे मसाले की सब्ज़ी बहुत पसंद की जाती है। मेरे यहाँ तो मेरे पापा को, मेरी बहनों को, मेरे मतलब पूरी फैमिली में सबको ये बहुत पसंद है। मेरे यहाँ सूखी सब्ज़ी कद्दू की कम बनती है और कच्चे मसाले की ज़्यादा बनती है। तो ये सब्ज़ी अगर आप बनाएँगे तो ज़रूर तारीफ़ करेंगे। और दाल अगर जिसका ज़्यादा मन, जिस दिन ना मन करे वो तो ये सब्ज़ी ज़रूर बनाए। फिर उसमें नमक और थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डालेंगे। कश्मीरी मिर्च से सब्ज़ी में कलर अच्छा आता है। फिर अच्छे से मसाले को मिक्स कर देंगे। अगर आपका मसाला पकड़ रहा हो तो थोड़ा सा पानी एक चम्मच डाल के मसाले और सब्ज़ी को अच्छे से भूनेंगे। फिर सब्ज़ी को ढक के कद्दू के गलने तक मिलाएँगे। कद्दू वैसे जल्दी गल जाता है, फिर भी अगर हम अच्छे से गला लेंगे तो बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। फिर उसके बाद हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद थोड़ा कद्दू गलने में कम टाइम लेता है, इसलिए उसको पहले ही गला लेंगे। फिर दो टमाटर बड़े बड़े स्लाइस में काट के डाल देंगे। अगर आपको टमाटर नहीं पसंद है तो आप इसकी जगह आमचूर भी डाल सकते हैं। तो सब्ज़ी देखिए हो गई है, कद्दू पक गया है। अब उसमें हम डालेंगे गर्म पानी। गर्म पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। इस सब्ज़ी को चावल से खाते हैं, इसलिए हम थोड़ा ग्रेवी अधिक डालेंगे। हमारे घर की ये फेवरेट सब्ज़ी है, क्योंकि मगर बच्चों को उतनी पसंद नहीं आती है। जिस दिन हमारे यहाँ सिर्फ हम लेडीज़ रहते हैं, मगर मेरे पापा को ये सब्ज़ी बहुत पसंद है। जिस दिन हमारे घर में लेडीज़ रहते हैं तो ये ज़रूर बनती है। मैं शायद ये सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी बना लेती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ सब लोग मेरे ही हाथ से कहते हैं कि तुम ही बनाओ कद्दू की सब्ज़ी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, एक बार बनाइएगा और बताइएगा कैसी बनी है। तो चलिए आप लोग, आज का हमारा लंच तैयार है। दोपहर में आज हमारे यहाँ बना है कद्दू की सब्ज़ी और चावल। फिर उसमें हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया भी छत पे से आई है ताज़ी ताज़ी। हरा धनिया इसमें ज़्यादा डालेंगे, अच्छा लगता है। तो अगर आपको ये वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। Okay, bye.